नमस्कार दोस्तों, AD CIVIL SERVICES CLASSES में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मेरे चैनल AD CIVIL SERVICES पे प्रतिदिन 10 एमसीक्यू का प्रैक्टिस कराया जाता है। तो आज का जो हमारा वीडियो है, अभी तक मैंने इस पे March month का 2023 के March month का current affairs कराया था। तो उनको एक कंपाइल करके मैं सोच रहा हूँ कि एक डेडिकेटेड वीडियो इस पे बना दूँ, ताकि जो बच्चे इसमें भाग नहीं ले पाए हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर पाए हैं, आ, उनके काम आए। और फ्रेंड्स से ये मार्च 2023 का current affairs है और इसमें वैसे, आ, टॉपिक को डाला गया है, वैसे क्वेश्चन को डाले गए हैं जो इस बार के EXAM में पूछे जा सकते हैं। उस EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी वी वी आई हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला जो क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का उपाध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर है सी, अजय सिंह। अजय सिंह को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का उपाध्यक्ष चुना गया है। ये इंडियन है इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट सेकंड जो है, दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए पेपर बेस्ड पोर्टेबल डिवाइस का विकास किसने किया है? तो ये आईआईटी मद्रास के द्वारा किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली बार इस तरह के डिवाइस जो है विकसित की गई है जो ये पता करके बता दे कि दूध में जो है कितना मिलावट किया गया है। तो ये जो है 30 सेकंड के अंदर आपको बता देगी कि दूध में कितना मिलावट है। तो ये आईआईटी मद्रास जो है इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट, विश्व में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस कब मनाया गया? देखिए, कोई भी ऐसी घटना जो राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार घटित होती है, मनाई जाती है, वो EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो है अंत-, अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस जो है पहली बार मनाई गई है, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये यूएन महासभा के द्वारा ये घोषित किया गया है कब? 30 मार्च को। 30 मार्च जो है इसका सही आंसर है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट, विश्व बैंक के अध्यक्ष पद पर निर्विरोध किसे चुना गया है? तो ये अजय बंगा को चुना गया है। और ये जो विश्व बैंक के प्रमुख हैं इनका चयन कौन करता है? तो अमेरिका के द्वारा किया जाता है। और इसके पूर्व जो है डेविस मालपस थे, उन्हीं का यह स्थान लिए है कौन? अजय बंगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? ठीक है, जिस तरह से राइट टू एजुकेशन है उसी तरह से राइट टू हेल्थ लाए जाने वाला जो राज्य है वो कौन सा है? तो ये है राजस्थान। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और ये यहाँ पर डेट भी लिखा हुआ है, तो डेट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है राज्य, तो रा-, राज्य याद रखिएगा राजस्थान। भारत और अफ्रीका देशों के सेना प्रमुखों का पहला संयुक्त सम्मेलन कहाँ पे आयोजित हुआ है? तो ये जो है पुणे महाराष्ट्र में आयोजित किया गया है।
नेक्स्ट, विश्व का पहला थ्री डी मुद्रित रॉकेट कौन सा है जो सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि विश्व का ये पहला थ्री डी मुद्रित रॉकेट है ये। तो ये क्या नाम है इसका? टेरान वन। टेरान वन जो है पहला ये थ्री डी मुद्रित रॉकेट है ये। और ये देखिए सफलतापूर्वक ये लॉन्च जरूर हुआ है, लेकिन ये जो अपनी कक्षा में जो है पहुंचने में विफल रहा है। लेकिन फिर भी इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि पहली बार जो है ये सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है थ्री डी मुद्रित रॉकेट। आगे है, प्राचीन मोती महल की खोज कहाँ पे हुई है? तो प्राचीन जो मोती महल है ये संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई में ये खोजा गया है ये। और वहाँ पे जो है अमीरात के उत्तरी शेख डोम सिनिया द्वीप जो है, द्वीप पर जो है वहाँ पर एक खाड़ी है, वहीं पर जो है मोती महल को, मोती शहर को खोजा गया। नेक्स्ट, भारत का पहला और विश्व का पांचवा, भारत का ये पहला और विश्व का पांचवा बॉक्साइट सी आर एम किसने विकसित किया है? तो ये नालको के द्वारा विकसित किया गया है। नालको का पूरा फुल फॉर्म क्या है? नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, इसको शॉर्ट में बार्क भी बोला जाता है। ये दोनों जो है संयुक्त रूप से इसको विकसित किए हैं, जो कि एक बॉक्साइट परमाणु संदर्भ सी आर एम इसका फुल फॉर्म है, बॉक्साइट परमाणु परमाणु संदर्भ, इसको सफलतापूर्वक जो है विकसित किया गया है नालको के द्वारा। आगे है, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने अरावली ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट को कहाँ से विकसित किया है? देखिए क्वेश्चन में भी बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं, तो यहाँ पर यह भी याद रखिएगा कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्री अभी वर्तमान में जो है वो कौन है? भूपेंद्र यादव हैं। तो अरावली ग्रीन वॉल जो है प्रोजेक्ट जो है, पहले तो ये याद रखना है कि है क्या और ये कहाँ पे विकसित किया गया है। तो कहाँ पे जो है किस राज्य से प्रारंभ किया गया है? तो ये हरियाणा से प्रारंभ किया गया है। और ये क्या है भाई? तो इस प्रोजेक्ट का लक्ष्य जो है अरावली के आसपास के पाँच किलोमीटर जो बफर क्षेत्र है उसको हरित करना है। ठीक है, अरावली के आसपास के क्षेत्र है, तो ये हरियाणा के द्वारा जो है राज्य द्वारा शुरू किया गया है, याद रखिएगा। इसके बाद है गंधवर्धन पहाड़ियों को भारत के सैंतीसवें जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में चुना गया है। यह है कहाँ पे है ये? तो ये जो गंधवर्धन जो पहाड़ी है ये कहाँ पे है? उड़ीसा में। और ये सैंतीसवें जैव विविधता स्थल के रूप में इसको घोषित किया गया है, इंपॉर्टेंट है ये। और ये उड़ीसा का ये तीसरा है, ये भी याद रखिएगा, उड़ीसा का तीसरा और देश का ये सैंतीसवां। आगे है वन वर्ल्ड टीबी समिट का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है वाराणसी में। तो यूपी पीसीएस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये बहुत बड़ी समिट थी टीबी को लेके, तो वाराणसी में किया गया है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इस समिट का आयोजन किया गया है। आगे है एशिया के सबसे बड़े चार मीटर अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो ये उत्तराखंड में किया गया है ये। और कौन किया इस, इसका उद्घाटन? तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया था।
मानव हाथी संघर्ष से रोकने के लिए गज मित्र पहल कहाँ से प्रारंभ किया गया है? तो ये पश्चिम बंगाल के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है। इसमें क्या है? तो मानव हाथी संघर्ष को रोकने के लिए पश्चिम बंगाल द्वारा गज मित्र नामक एक पहल शुरू की गई। इसके तहत स्थानीय युवाओं को गज मित्रों के रूप में नियुक्त किया जाएगा और वो लोग जो है इनिशिएटिव लेंगे ताकि जो है गज हाथी और मानव के बीच में जो संघर्ष होता है उसको रोका जा सके। तो इसकी नियुक्ति जो है गज मित्रों की की जाएगी इस पहल के द्वारा। आगे है विश्व जल दिवस जो कि कब मनाया जाता है? 22 मार्च को, ये याद रखिएगा। उसकी थीम क्या है? थीम पूछ रहा है तो एक्सेलरेटिंग चेंज, त्वरित जो है बदलाव जो है हिंदी में भी आ सकता है, तो त्वरित बदलाव जो है इसका थीम था इस बार का, ठीक है। आगे है भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा कहाँ पर राष्ट्रपति निलय, निलयम का उद्घाटन किया गया? तो राष्ट्रपति निलयम का उद्घाटन जो है कहाँ पे किया गया है? ये सिकंदराबाद में किया गया है। और सिकंदराबाद कहाँ पे है ये? ठीक है, सिकंदराबाद ये आपका तेलंगाना में है, तो ये इंपॉर्टेंट है ये। आगे है ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य के रूप में किस देश को शामिल किया गया है? तो ये नया देश है इसमें शामिल होने वाला वो मिस्र है। और टोटल जो देश हैं इसमें शामिल होने वाले वो नौ हो गए हैं। फाइव प्लस फोर, फाइव कौन से हैं? जो ब्रिक्स के जो सदस्य हैं, ब्रिक्स के सदस्य आपको मालूम हुई होगा, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। और इसमें चार जो अन्य सदस्य हैं उनका नाम याद कर लीजिए। चार जो अन्य कौन कौन से हैं? मिस्र, उरुग्वे, बांग्लादेश और यूएई। तो ये चार जो है अन्य का नाम याद रखिए, और पांच जो है ब्रिक्स वाले हो गए। आगे है गणित का नोबल जो एबेल पुरस्कार है, एबेल पुरस्कार को गणित का नोबेल भी कहा जाता है। 2023 का ये किन को दिया गया है? तो ये लुइस कैफे कैफरेली को दिया गया है, लुइस कैफरेली को दिया गया है ये। और ये कहाँ के हैं? ये अर्जेंटीना के हैं ये, तो ये भी याद रखिएगा अर्जेंटीना। आगे मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना किस राज्य से प्रारंभ किया गया है? तो ये कहाँ से प्रारंभ किया गया? छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ इस योजना, छत्तीसगढ़ इसका आंसर हो गया। इस योजना का उद्देश्य निजी भूमि पर वृक्षारोपण को प्रोत्साहन देकर काष्ठ आधारित उद्योगों को बढ़ावा देना और किसानों की जो आय जो है उसको जो है डबल करना, दोगुना करना है, बढ़ाना है। आगे है पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये न्यूयॉर्क में किया गया है। और जैसे कि मैंने शुरू में बताया था कि जो भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहली जो घटना होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये पहला जो है संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन जो है आयोजित किया गया था न्यूयॉर्क में, ठीक है। और इसमें लिखा हुआ है कि 22 से 24 मार्च 2023 तक संयुक्त राष्ट्र के 50 वर्षों में पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 जो है न्यूयॉर्क कहाँ पे है? अमेरिका में सतत विकास के लिए जल विषय के साथ आयोजित हुआ।
आगे है, महिला प्रीमियर लीग 2023 के पहले संस्करण की विजेता टीम कौन है? तो देखिए ये पहला जो संस्करण था महिला आईपीएल का, ये इंपॉर्टेंट है और इसकी विजेता जो टीम है वो मुंबई इंडियंस है। तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि ये पहला इसका संस्करण था। आगे है, एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला आहार 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो इसका आयोजन जो है नई दिल्ली में किया गया था। और ये किसके द्वारा किया गया था? तो निर्यात विकास प्राधिकरण एपीडीए के द्वारा किया गया था। आगे है, अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री द्वारा प्रारंभ मिशन लाइफ कार्यक्रम का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये जो है ढाका बांग्लादेश में भारतीय उच्चायोग के इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र द्वारा मिशन लाइफ कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जिसका उद्देश्य जो है पर्यावरण अनुकूल जीवन शैली को लोकप्रिय बनाना है। तो याद रखिएगा बांग्लादेश। आगे है, प्रधानमंत्री द्वारा कितने राज्यों में PM Mitra mega textile park स्थापित करने की घोषणा की गई? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, सात राज्यों में ये घोषणा की गई है। और देख लीजिए कि इनमें सात राज्यों में कौन कौन शामिल है: तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश शामिल है, इसलिए यूपी पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। आगे है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने partnership for healthy cities award 2023 से किस भारतीय शहर को सम्मानित किया है? तो ये जो है बेंगलुरु को जो है सम्मानित किया गया है इस इनिशिएटिव से। और आगे इसके एक्सप्लेनेशन में देख लीजिए कि भारतीय शहर बेंगलुरु को उरुग्वे में partnership for healthy city award 2023 से सम्मानित किया गया है। इस पुरस्कार के तहत एक लाख पचास हज़ार अमेरिकी डॉलर जो है प्रदान किए जाएंगे। ठीक है, राशि यहाँ पर दी हुई है। आगे है, भारत यूएई शिखर निवेश शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये कहाँ पे किया गया है? जम्मू एंड कश्मीर में। तो जम्मू एंड कश्मीर में जो भी जो है शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जम्मू एंड कश्मीर में श्रीनगर में आयोजित किया गया था भारत यूएई शिखर सम्मेलन। आगे है, सौराष्ट्र तमिल संगम का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये गुजरात में किया गया था। और ये जो आयोजन है इसके बारे में देख लीजिए कि यह आयोजन उन लोगों को समर्पित है जो दक्षिण गुजरात से तमिलनाडु चले गए थे और तमिल संस्कृति का हिस्सा बन गए थे, तो उनके लिए जो है समर्पित ये आयोजन है Saurashtra Tamil Sangam. Next, project lion के तहत गुजरात सरकार ने गिर के बाद किस स्थल को एशियाई शेरों के दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया है? तो ये बरदा, बरदा जो है याद रखिएगा, यहाँ पे जो है स्थानांतरित करने की बात चल रही है बरदा वन्यजीव अभयारण्य में। गुजरात सरकार ने शेरों के वर्तमान घर गिर राष्ट्रीय उद्यान से, जो कि वहाँ से लगभग 100 किलोमीटर बरदा वन्यजीव अभयारण्य है गुजरात में, एशियाई शेरों के लिए एक दूसरे घर का प्रस्ताव दिया है।
आगे है, विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया में किस भारतीय उद्योगपति को नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त होने वाले रतन टाटा जी हैं। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर देख लीजिए। आगे है, हैप्पी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को किस पायदान पर रखा गया है? तो भारत की इसमें रैंक जो है 126 है। तो ये याद रखिएगा कि भारत का रैंक जो है 126 है। और दूसरा चीज़ ये याद रखिएगा कि इसमें फिनलैंड जो देश है, फिनलैंड जो है अभी सुर्खियों में था, ये नाटो का सदस्य भी बना हुआ है, ठीक है। थर्टी फर्स्ट जो है इसका सदस्य जो है नाटो का फिनलैंड बना हुआ है, तो इसलिए भी सुर्खियों में था। तो फिनलैंड जो है लगातार छः बार से जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है उसमें प्रथम पायदान पर रहा है। और भारत का भी रैंक याद रखिएगा 126। आगे तीसरे एक्सरसाइज समुद्री ड्रैगन 2023 का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो ये समुद्री ड्रैगन जो है अमेरिका के द्वारा किया गया। देखिए समुद्री ड्रैगन अगर लिखेगा तो कितना लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, चीन मार देंगे, लेकिन इसका आयोजन जो है किसके द्वारा किया गया है? अमेरिका के द्वारा। तीसरे एक्सरसाइज समुद्री ड्रैगन 2023 का आयोजन अमेरिका के द्वारा किया गया है। इसमें भारतीय नौसेना भी की भी भागीदारी हुई है। बेसिकली ये चाइना को काउंटर करने के लिए ये आयोजन किया गया था, तो ये आयोजन याद रखिएगा अमेरिका के द्वारा किया गया। आगे सरस्वती सम्मान 2022 के लिए किसे चुना गया है? तो ये है शिवशंकरी। इनका नाम क्या है? शिवशंकरी। तमिल लेखिका शिवशंकरी को उनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए 2022 के सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है। तो सूर्यवंशम इनकी पुस्तक का भी नाम याद रखिएगा। एआई भाषा मॉडल की नई पीढ़ी जीपीटी फोर की घोषणा किसने की है? जीपीटी फोर की घोषणा किसने की है? तो ये किया है open AI artificial intelligence. San San Francisco स्थित कंपनी ओपन एआई ने एआई भाषा मॉडल की नई पीढ़ी जो है जीपीटी फोर की घोषणा की है। आगे विश्व का सबसे बड़ा सेमीकंडक्टर चिप निर्माण केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो ये दक्षिण कोरिया में स्थापित किया जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा ये सेमीकंडक्टर चिप निर्माण केंद्र है, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। कहाँ पे ये होगा? दक्षिण कोरिया अपने देश के सियोल क्षेत्र में कंप्यूटर चिप बनाने के लिए विश्व का सबसे बड़ा नया हाईटेक सिस्टम सेमीकंडक्टर जो है क्लस्टर बनाएगा। आगे डीजल परिवहन के लिए 131.5 किलोमीटर लंबी मैत्री पाइप लाइन किन दो देशों के बीच में प्रारंभ की गई है? तो ये मैत्री जो है भारत और बांग्लादेश के बीच में शुरू किया गया है। 131.5 किलोमीटर है ये है। और ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया है।
नेक्स्ट, सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को समुद्र के नीचे स्टोर करने के लिए green, green sand, green sand परियोजना प्रारंभ करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो ये जो है पहला देश जो है डेनमार्क है। डेनमार्क क्या किया है? डेनमार्क ने उत्तरी सागर के नीचे 1800 मीटर कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर करने के लिए एक परियोजना का उद्घाटन किया है। इसके तहत विदेशों से आयातित सी ओ टू को दफनाने वाला विश्व का ये पहला देश बन गया है। आगे है सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018 से 22 के दौरान भारत को सर्वाधिक हथियार निर्यात करने वाले देश कौन-कौन से हैं? तो ये तीन देश जो हैं टॉप के कौन-कौन से हैं? पहला रूस, दूसरा फ्रांस और तीसरा जो है अमेरिका है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। भारत जो है सबसे ज़्यादा हथियार जो है किस देश से आयात करता है? तो फर्स्ट नंबर पे है रूस, सेकंड पे है फ्रांस और तीसरे पे है अमेरिका। आगे एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ पे स्थित है? तो ये श्रीनगर में स्थित है, सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन। नेक्स्ट है कि पहली बार मेथनॉल से चलने वाली बसों को कहाँ से प्रारंभ किया गया? तो ये बंगलुरु से प्रारंभ किया गया है। और कौन इसको शुरुआत किए थे? तो नितिन गडकरी जी है इसका लॉन्च किए थे इसको। बेंगलुरु की पहली मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किए थे नितिन गडकरी। नेक्स्ट है कि परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ऑकस योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई है? तो ये उपयुक्त सभी, यानी कि तीन देश इसमें शामिल हैं। कौन? अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया। तो तीनों देश का नाम याद रखिएगा। और एक्सप्लेनेशन देख लीजिए कि परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ऑकस योजना अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के मध्य एक समझौता है, जिसके तहत अमेरिका से परमाणु शक्ति से चलने वाली हमलावर पनडुब्बियों की खरीद जो है करेगा। ठीक है, आगे है अरब सागर में समुद्री साझेदारी अभ्यास एम पी एक्स का आयोजन किस देश के द्वारा किया गया है? तो ये फ्रांस के द्वारा किया गया है। और अरब सागर में आयोजित फ्रांसीसी नौसेना के समुद्री साझेदारी अभ्यास एम पी एस में भारतीय नौसेना ने भी भागीदारी की थी, इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। और अरब सागर में हुआ है समुद्री साझेदारी अभ्यास एम पी एक्स, इसका फ्रांस आंसर है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो सबसे जो है लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म जो है वो सिद्धरुद्धा स्वामी जो है प्लेटफॉर्म, ये सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है ये। और ये कहाँ पे है ये? तो कर्नाटक राज्य के हुबली में ये अवस्थित है ये। और कितना ये किलोमीटर लंबा है ये? तो 1.5 किलोमीटर है ये। और विश्व का सबसे लंबा ये रेलवे प्लेटफॉर्म है। आगे है विश्व सॉरी भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो ये मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश में भी कहाँ पे किया जाएगा? तो जबलपुर में एक जगह है लम्हेटा, और ये कहाँ पे है लम्हेटा? तो ये नर्मदा नदी के किनारे ये बसा हुआ है। वहीं पर जो है भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क जो है स्थापित किया जाएगा मध्य प्रदेश।
के के बिरला फाउंडेशन द्वारा व्यास सम्मान 2022 से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। देखिए, व्यास सम्मान कौन सी संस्था देती है? तो के के बिरला फाउंडेशन। तो यहाँ से यह भी याद रखिएगा। और दूसरा याद आपको जो रखना है कि 2022 में सम्मानित करने होने वाले व्यक्ति कौन से हैं? तो ये हैं ज्ञान चतुर्वेदी। और ज्ञान चतुर्वेदी के बारे में देख लीजिए कि प्रसिद्ध हिंदी लेखक ज्ञान डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी के 2018 के व्यंग उपन्यास पागल खाना को बत्तीसवें, यह भी याद रखिएगा कौन सा है, बत्तीसवें व्यास सम्मान के लिए चुना गया है। सेवलॉन स्वस्थ इंडिया ने निम्न में से किसे विश्व का पहला हैंड एम्बेसडर बनाने की घोषणा की है? तो हैंड एम्बेसडर जो है बनाने की घोषणा किनको की गई है? सचिन तेंदुलकर को। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये विश्व का पहला है, ये तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। 25 वर्ष में पहली बार महिलाओं को सैन्य सेवा में शामिल करने की घोषणा किस देश ने किया है? तो ये किसने किया है? कोलंबिया ने। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे है, मार्च 2023 में नेपाल का नया राष्ट्रपति किसे चुना गया है? तो नया जो राष्ट्रपति हैं वो रामचंद्र पौडेल है। रामचंद्र पौडेल जो है नेपाल के नए राष्ट्रपति हैं, तो ये भी महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे लिए। आगे इंडोनेशिया ने अपनी राजधानी जकार्ता से कहाँ स्थानांतरित करने की घोषणा की है? तो ये जो है बोर्नियो द्वीप पर करेंगे ये। और क्यों कर रहे हैं ये? पर्यावरणीय संकटों से निपटने हेतु, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि इनकी जो राजधानी है वो आने वाले समय में आ, बहुत सारे मुसीबतों का सामना कर सकती है। जिस तरह से पर्यावरणीय घटना घट रही है, जो बर्फ़ पिघल रहे हैं, समुद्री जल स्तर में वृद्धि हो रही है, तो आ, आने वाले समय में इनके लिए संकट उत्पन्न हो सकता है, इसलिए ये लोग अपनी राजधानी जो है चेंज कर रहे हैं। लद्दाख में सेना की बटालियन की कमान संभालने वाली पहली महिला अफसर जो है कौन बनी है? तो इनका नाम है गीता राणा। गीता राणा के बारे में देख लीजिए, गीता राणा को चीन के साथ पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में एक स्वतंत्र फील्ड कार्यशाला की कमान का प्रमुख नियुक्त किया है। ऐसी उपलब्धि हासिल करने वाली वो देश की पहली महिला अफसर हैं ये। आगे, भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर जो है कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है? तो ये उत्तराखंड में स्थापित किया जा रहा है। उत्तराखंड में लगभग 900 किलोमीटर लंबा भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ जो है कॉरिडोर जो है बनाया जा रहा है। आगे है कि ईरान और सऊदी अरब ने अपने राजनयिक संबंधों को फिर से बहाल करने के लिए किस देश की मध्यस्थता में समझौता किया है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आईआर के दृष्टिकोण से, और ये बहुत बड़ी घटना भी है। और इसकी मध्यस्थता जो है किसके द्वारा की गई थी? चीन के द्वारा। कहाँ पे की गई थी? बीजिंग में। और सात वर्ष बाद जो है पहली बार जो है ईरान और सऊदी अरब जो है साथ में आए हैं, क्योंकि दोनों जो है का आपस में इनकी पुरानी संघर्ष चलती रहती है, ये एक दूसरे को अपना कट्टर दुश्मन मानते हैं। ऐसे में इन दोनों के बीच में समझौता हो जाना ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है।
आगे है माउंट मेरापी, जिसमें कुछ समय पूर्व ही विस्फोट हुआ था, किस देश में अवस्थित है? विस्फोट का अर्थ यहाँ पर ज्वालामुखी विस्फोट से है, तो ये जो है इंडोनेशिया में है। माउंट मेरापी इंपॉर्टेंट है ये। आगे, वित्तीय संस्थागत विफलता के कारण बंद होने वाला अमेरिकी बैंक कौन सा है ये? तो ये सिलिकॉन वैली जो बैंक है ये अमेरिका में अवस्थित है ये, और ये जो बैंक जो है हाल ही में दिवालिया घोषित हो गया है और ये बंद हो गया है। तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ थी वैश्विक स्तर के लिए। तो ये कहाँ पे है? अमेरिका में। इस बैंक का नाम यह है सिलिकॉन वैली बैंक। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय द्वारा हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के आधार पर अडानी ग्रुप की कंपनियों की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है? तो ये इनका नाम जो है अभय मनोहर सप्रे, अभय मनोहर सप्रे जो है उच्चतम न्यायालय ने इनकी अध्यक्षता में छः सदस्यीय जो है समिति का गठन किया है, जो कि अडानी ग्रुप पर जो भी करप्शन के चार्जेज लग रहे हैं तो उनकी जो है जांच करेगा। आगे है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा 1300 वर्ष पुराना बौद्ध स्तूप कहाँ पे खोजा गया है? तो ये जो है उड़ीसा राज्य में खोजा गया है। उड़ीसा में कहाँ पे? जाजपुर जिले में। तो राज्य इंपॉर्टेंट है उड़ीसा में। विश्व का पहला 200 मीटर लंबा बांस क्रैश बैरियर बाहुबली बाहुबली जो है कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो ये विदर्भ, विदर्भ कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। विदर्भ महाराष्ट्र में 200 मीटर लंबा क्रैश बैरियर बाहुबली को स्थापित किया जाएगा। स्टील का बना यह क्रैश बैरियर एक आदर्श विकल्प प्रदान करता है और पर्यावरण संबंधी चिंताओं और उनके परिणामों को संबोधित करता है ये। आगे है जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीतने वाला कौन सा है? भारत। और ये किसको हरा के जीता है? तो ये ईरान को हरा के जीता है और ईरान में आयोजित आयोजन भी इसका हुआ था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसका आयोजन जो है कहाँ पे हुआ है? तो ईरान में हुआ है। आगे नेक्स्ट, सुरक्षित शहर परियोजना की शुरुआत कहाँ पे की गई थी? तो ये सुरक्षित शहर परियोजना की शुरुआत कहाँ पे की गई है? कर्नाटक में। कर्नाटक इसका सही है। और इसका उद्घाटन जो है केंद्रीय गृह मंत्री जो है अमित शाह के द्वारा जो है किया गया था। नेक्स्ट, यूएनईपी ने किस राज्य में शहरी शीतलहन पहल को लागू करने की समझौता किया है? तो ये जो है तमिलनाडु के द्वारा जो है राज्य में समझौता किया गया है ये यूएनईपी के द्वारा, तमिलनाडु सरकार के द्वारा। और ये प्रोग्राम जो है शहरी शीतल शीतलन पहल ये जो है लागू किया जाएगा। आगे है बड़ी बिल्लियों के लिए इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस यानी कि आईबीसीए के गठन की घोषणा किस देश ने की है? तो ये भारत के द्वारा किया गया है। बड़ी बिल्लियों में देखिए कौन कौन से जानवर इसमें शामिल हैं, तो इसमें हैं बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जगुआर और चीता। तो बिल्ली का अर्थ यहाँ पर ऐसा नहीं कि बिल्ली के कैट के लिए है, बड़ी बिल्ली मतलब जिससे बिल्ली की प्रजाति की जो बड़ी जो जानवर हैं, बड़े जो जानवर हैं उनको शामिल किया गया है। तो ये इनका जो है समूह जो है देख लीजिए। और ये कितने बिलियन डॉलर का होगा, तो सौ मिलियन, सॉरी सौ मिलियन ही डॉलर का ये है। और ये कितने वर्ष के लिए है, तो पाँच वर्ष के लिए है। आगे है कि भारतीय सेना ने किस देश के साथ मिलकर पहली बार संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 2023, तेईस लिखा हुआ है यानी कि 2023 ही है, का आयोजन जो है तिरुवनंतपुरम में किया है। तो ये जो है फ्रांस में जो है आ, फ्रांस के साथ किया गया है। ये मार्च 2023 में इसका आयोजन केरल के तिरुवनंतपुरम में किया गया। भारत और फ्रांस के मध्य जो है नौसेना सेना अभ्यास है और भारत के द्वारा और भी जो सेना अभ्यास किया जाता है उसका भी नाम यहाँ पर देख लीजिए लिखा हुआ है। गरुड़ वायुसेना सेना अभ्यास है ये गरुड़, और इसके बाद वरुण है, नौसेना सेना अभ्यास है ये, शक्ति थल सेना सेना अभ्यास है। तो तीनों को आप याद रखिए। और नया जो है फ्रांस के साथ जो है अब किया गया है फ्रिंजेक्स, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। वर्ष 2022 के लिए BBC Indian sports women of the year पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया है, तो ये मीराबाई जो चानू हैं इनको सम्मानित किया गया है ये। और लगातार दो बार जो है ये मेडल जीती हैं मीराबाई चानू। और यह भी याद रखिए कि टोक्यो ओलंपिक में ये रजत पदक जो है जीती थी मीराबाई चानू। कहाँ की है ये, किस राज्य की, तो मणिपुर की, यह भी इम्पोर्टेंट है। आगे है कि बिहार के किस जिले में मोटे अनाजों के प्रति जागरूकता के लिए श्री अन्न श्री अन्न महोत्सव जो है आयोजित किया गया है, तो ये भोजपुर, भोजपुर यानी कि आरा से किया गया है। श्री अन्न महोत्सव का संबंध जो है मोटे अनाज से है। यह भी इम्पोर्टेंट है कि श्री अन्न महोत्सव का संबंध जो है किस फसल से है, तो मोटे अनाज से है। इस महोत्सव में बिहार के भोजपुर जिले में आयोजित किया गया इस महोत्सव को, ठीक है। आगे है कि एस सॉरी एक मिनट यहाँ पर मिल जाएगा, हाँ, एशिया की सबसे लंबी साइकिलिंग चैंपियनशिप कहाँ प्रारंभ हुई है, तो ये कहाँ पे हुई है, श्रीनगर में। और ये एक मार्च 2023 को जो है प्रारंभ किया गया था। आयुष मंत्रालय के पहले चिंतन शिविर का आयोजन किया गया है। आयुष मंत्रालय के पहले पहला ये है चिंतन शिविर कहाँ पे, तो ये काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है ये, तो असम में है। और किसके द्वारा किया गया, आयुष मंत्रालय सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा। आगे है वैश्विक पहल मीरा का संबंध किस फसल से है, तो मीरा का संबंध किस फसल से है, बजरा से है, ठीक है। इसका पूरा नाम जो है मीरा का बाजरा अंतर्राष्ट्रीय पहल अनुसंधान और जागरूकता है। नेक्स्ट है कि आईपीएल और डब्ल्यूपीएल यानी कि वुमेन प्रीमियम लीग का शीर्षक प्रायोजक जो है स्पॉन्सरशिप जो है किसको दिया गया है, कौन है आय, आय, इसका आयोजन करता, तो ये है टाटा। आपने देखा होगा टाटा के आईपीएल जो है इसको संबोधित किया जाता है, तो टाटा जो है इसका प्रायोजक कंपनी है, याद रखिएगा, दोनों का, महिलाओं का और पुरुषों का।
नेक्स्ट है कि उत्तर पूर्व भारत का प्रथम संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का शिलान्यास जो है कहाँ पे किया गया था? कहाँ पे किया गया? असम में किया गया है। असम में कहाँ पे? असम के कामरूप जिला में। नेक्स्ट है कि सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2022 का पुरस्कार निम्न में से किसको दिया गया है? तो लियोनेल मेसी को ये दिया गया है, यह भी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स से ये रहा हमारा डिस्कशन जो कि मार्च 2023 के इम्पोर्टेंट वैसे क्वेश्चन जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकते हैं, उनका हमने डिस्कशन किया। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए इसका तो हम मैसेज कीजिएगा हमारे द्वारा प्रोवाइड कराए गए व्हाट्सअप नंबर पे, तो ये आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, आपके रिवीजन के लिए सही रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि इसका प्रैक्टिस कर ले तो आप हमारे चैनल पे जाके कम्युनिटी जहाँ पर लिखा होगा वहाँ पे जाइएगा, तो ये एमसीक्यू जो है आपको फ्रेश मिल जाएंगे, वहाँ पे आप जाके प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और मेरा ये मानना है फ्रेंड्स कि जो भी मैंने क्वेश्चन कराया है लगभग सिक्सटी नाइन के आसपास क्वेश्चन थे, उसमें से आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में मिलेंगे, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप रिवीजन के तौर पे लीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलेंगे हम लोग अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।